सुप्रभात, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। JASSI TECH में आप सबका हार्दिक स्वागत है। 23 जनवरी 2024 Tuesday, मंगल है और मंगल को सबका मंगल हो यही कामना है। आज दोस्तों हम लोग तीन रात दो दिन के बाद ओपन होंगे और एक गैप अप ओपनिंग की उम्मीद बिल्कुल दिखाई दे रही है। गैप अप ओपन होना और गैप अप सस्टेन होना दो अलग-अलग बातें हैं। तो दोस्तों कहीं पर भी किसी ने भी ओपनिंग होते ही गैप अप को चेज मत करना, गैप अप पर ना ही कोई शॉर्ट करना और ना ही कोई लॉन्ग करना तुरंत के तुरंत। पहला एक घंटा आराम से बैठिएगा, जो होता है वॉलेटिलिटी जितनी होती है होने दीजिएगा, सेटल होने दीजिए, उसके बाद ही हम लोग कुछ ना कुछ करेंगे। मेरी स्ट्रेटजी यही रहेगी कि जो फर्स्ट वन आवर का, मैंने बोला फर्स्ट वन आवर का हाई लो मार्क कर लूंगा। अगर फर्स्ट आवर के लो के नीचे रहा तो मैं वहां से सेल में रहूंगा और अगर फर्स्ट आवर के बाय के ऊपर रही मार्केट तो हम वहां से करेंगे बाय। अब दोस्तों आप कहेंगे कि साहब ये बात तो ठीक है, लेकिन क्या होने वाले हैं लेवल्स, क्योंकि कुछ लोगों की ऐसी मेंटालिटी हो गई है, साइकोलॉजी, मेंटालिटी तो अलग चीज़ होती है, एक साइकोलॉजी, ट्रेडिंग की साइकोलॉजी में आप लोग क्या करते हैं, एक घंटे की हाई पे है वहां से आप सेल करते हैं, वहां से आप सेल का ट्रेड लेते हैं। लेकिन मैं क्या कह रहा हूं, अगर हम एक घंटे के हाई के ऊपर हैं तो हम वहां से बाय का ही ट्रेड रहेंगे, क्योंकि वहां से और ऊपर की तेजी देखने को मिल सकती है। और अगर नीचे हैं तो वहां से सेल का ट्रेड लेने में ही बेहतरी दिखती है मुझको। तो खैर आइए देखते हैं कि nifty के किस लेवल के ऊपर हमको बाय की तरफ जाना है और कहां से हमको करना है सेल। इक्कीस सात सौ बीस से पहले, ट्वेंटी वन सेवन ट्वेंटी से पहले बाइंग के बारे में नहीं सोचना है मुझको। तो मैं तो इक्कीस सात सौ बीस से पहले बाइंग के बारे में सोच भी नहीं रहा हूं। एकेडमिकली यही लेवल आता है। क्यों? क्योंकि सैटरडे का हाई है ट्वेंटी वन सेवन ट्वेंटी, इक्कीस सात सौ बीस के ऊपर अगर जाता है तो ट्वेंटी वन सेवन फिफ्टी थ्री तक का लेवल अपसाइड पे आ सकता है। ट्वेंटी वन सेवन फिफ्टी थ्री भी अगर ब्रीच हुआ तो ट्वेंटी वन सेवन नाइन टू आ सकता है, और अगर इक्कीस सात सौ बानवे के ऊपर गए तो ट्वेंटी वन एट थर्टी फोर तक के लेवल्स अपसाइड पे हमको देखने को प्राप्त हो सकते हैं। क्या IT साथ देगा nifty का? बहुत बड़ा प्रश्न है। कहीं ऐसा ना हो कि मैनेजमेंट ऑफ इंडेक्स चलनी शुरू हो जाए, या तो IT को चला दिया जाए और बैंकिंग ठंडा कर दिया जाए, या फिर कहिए कि बैंकिंग को चलाकर IT को ठंडा कर दिया जाए, ठंडे बस्ते में रखा जाए कि IT को बोला जाए भाई तुम अब शांत रहो, अब बैंक्स चलेंगे। तो मैनेजमेंट ऑफ इंडेक्स की भी एक कहानी होती है, वो भी की जाती है। और आप लोगों ने bank nifty में भी ऐसी कई बार देखा होगा कि icici Bank को तेज कर दिया जाता है और एचडीएफसी बैंक को मंदा कर दिया जाता है, या इसका बिल्कुल उलट। खैर, nifty की बात कर रहे हैं अभी तो nifty पर ही फोकस करेंगे। आप सैटरडे को 21,571 पर क्लोज हुए हैं, इक्कीस पाँच सौ बयालीस, twenty one thousand five forty two, five forty one के नीचे, that is the low of Saturday. 21,540, 41 के नीचे कर जाते हैं तो हम 21,496 टू 21,500 तक के लेवल्स देख सकते हैं। और अगर हम 21,496 को भी एक बार को तोड़ देते हैं तो ये समझ लीजिए कि 21,464, 465 तक के लेवल्स भी प्राप्त हो सकते हैं। अब जैसा कि मैंने आपको बोला कि कोई गैप अप मैं चेज नहीं करने के विचार नहीं कर रहा हूं। कारण क्या है? icici Bank के नतीजे आए हैं, ठीक ठाक नतीजे हैं, बहुत अच्छे नतीजे नहीं कह रहा हूं मैं, लेकिन हो सकता है कि अगर icici Bank के कारण nifty और bank nifty दोनों ही गैप अप हो जाएं, हो जाए तो ये हो सकता है कि जो अक्सर अब तक की हिस्ट्री कहती है, बड़े स्टॉक्स की हिस्ट्री ये होती है कि कोई जो बड़ा स्टॉक होता है अगर उसके नतीजे अच्छे आते हैं तो नेक्स्ट डे उसमें फॉलो अप बाइंग देखी जाती बहुत कम है। वहां पर क्या होता है, प्रॉफिट बुकिंग देखी जाती है, फॉलो अप बाइंग देखी कम ही जाती है। तो एक थोड़ा सा आपको फंसाने की कोशिश की जाती है, फॉलो अप बाइंग आए ना आए गैप अप करा दो, और गैप अप होते ही वहां से एक बुक करने की मंशा जो रहती है इंस्टीट्यूशंस की, वहां से अपनी प्रॉफिट बुकिंग करनी स्टार्ट कर देते हैं। तो थोड़ा देख सोच के संभल के ही icici Bank को अगर आप देख कर ट्रेड करते हैं तो थोड़ा कम से कम भी पहले आधा घंटा तो icici Bank को अवॉइड कीजिएगा। उसको देखने के बाद अगर ट्रेड कोई कर रहा है तो भाई देख सोच के ही करना। खैर बात कर लेते हैं bank nifty की, जो कि 46,058 पर क्लोज हुआ था। 46,250, मैं कई दिन से ये बात कह रहा हूं कि 46,250 आपके जुलाई 2023, सितंबर 2023 का हाई, यहाँ पर दो बार इसने टॉप लगाया है, दो बार जुलाई में और सितंबर में टॉप लगा है 46,250 के अराउंड। तो जब तक हम 46,250 के ऊपर चलना स्टार्ट नहीं होंगे दोस्तों, तब तक बाय के बारे में नहीं सोचेंगे। 46,250 के ऊपर सस्टेन करे फॉर अबाउट वन आवर, उसके बाद ही हम अपसाइड के बारे में सोचेंगे। उसके बाद हमारे लेवल्स आते हैं 46,368, 46,368 के बाद आता है 46,586, 368 क्रॉस किया तो 46,500 कोई बहुत बड़ा रेजिस्टेंस नहीं रहेगा, सीधा सीधा 46,586 आ जाएगा। 46,586 के बाद 46,790, 791, तो ये है अपसाइड के हमारे लेवल्स bank nifty के। लेकिन दोस्तों अगर हमने ये देखा कि 45 860 867 के नीचे जाना स्टार्ट करता है, 45 867 के नीचे अगर जाना स्टार्ट करता है तो वहां से एक बार को हमको सेल का सिग्नल मिल जाता है। 45 867 के नीचे अगर जाता है तो 45 640 तक के लेवल्स प्राप्त हो सकते हैं। 45 640 सैटरडे का लो है, 45 640 टूटेगा तो 45 480, 45 500, 45 480 आता है और अगर वो भी टूटा तो 45 364 तक के डाउन साइड पे लेवल्स हमको प्राप्त हो सकते हैं। अब बात करेंगे हम फिन nifty की। फिन nifty की दोस्तों आज है एक्सपायरी, और फिन nifty की एक्सपायरी से पहले ये जानना बहुत ज़रूरी है कि सबसे अच्छा सपोर्ट कहाँ पे बने हुए हैं। बीस पाँच सौ बयालीस, twenty thousand five forty, five forty two पर क्लोजिंग हुई है। बीस पाँच सौ, बीस पाँच सौ पचास दोनों ही बड़े स्ट्रॉन्ग सपोर्ट्स बने हुए हैं as per the option chain. Option chain पे अगर आप देखोगे तो बीस पाँच सौ, बीस पाँच सौ पचास दोनों अच्छे सपोर्ट्स हैं। ऑप्शन चेन फिन nifty की बुलिश है, बुलिश ऑप्शन चेन है। और यहां से अब हमको क्या करना है, बीस छह सौ बीस, ट्वेंटी थाउजेंड सिक्स ट्वेंटी के ऊपर जब तक हम नहीं जाएंगे तब तक हम अपसाइड के बारे में नहीं सोचेंगे। ट्वेंटी थाउजेंड सिक्स ट्वेंटी के ऊपर अगर हम जाते हैं तो बीस छः सौ, बीस छः सौ अस्सी, बयासी के आसपास बेसिकली मेरा लेवल आ रहा है बीस छः सौ चौरासी, twenty thousand six eighty four, twenty thousand six eighty four तक के लेवल्स प्राप्त हो सकते हैं। उसके बाद हमको एक बार को बीस सात सौ, सात सौ दस तक के प्राप्त हो सकते हैं और अगर वो भी पार हुआ तो twenty thousand seven seventy three, seven seventy four तक भी हम जा सकते हैं। And my dear friends, down side की बात कर लेते हैं। बीस पाँच सौ बयालीस पे क्लोज हुए हैं, बीस चार सौ चौरासी, twenty thousand four eighty four अगर ब्रीच होता है डाउन साइड के लिए तो वहां से आ सकता है एक सेल ऑफ जो कि हमको सीधा सीधा लेके जा सकता है बीस चार सौ पचास तक। ट्वेंटी फोर फिफ्टी भी टूटता है तो twenty thousand four hundred thirteen आ सकता है और ट्वेंटी फोर हंड्रेड थर्टीन के नीचे आ सकता है twenty thousand three seventy eight, twenty three seventy eight के नीचे आ सकता है twenty thousand three thirty six का level. And then my dear friends, वो भी टूट गया तो बीस दो सौ साठ, दो सौ इकसठ के करीब के लेवल्स भी आपको देखने को प्राप्त हो सकते हैं। जैसा कि मैंने बिल्कुल स्टार्टिंग में कहा, गैप अप को चेज हम नहीं करेंगे। Do not chase the gap up. रुकिएगा, पहला एक घंटा देखिएगा, प्रीमियम्स को सेटल होने दीजिएगा, मार्केट को सेटल होने दीजिएगा, उसके बाद ही कुछ करने की सोचेंगे। या ये कहूँ कि मैं खुद आज क्या करने वाला हूँ, एक पचास स्ट्रैटेजी करने वाला हूँ। वन फिफ्टी पे जिधर को भी मार्केट हुआ उस तरफ को ही ट्रेड लेने वाला हूँ। ज़्यादा कंफ्यूजन करने की ज़रूरत मैं समझता ही नहीं हूँ। वैसे भी आज मैं थोड़ा दिन में थोड़ा बिजी भी रहने वाला हूँ।
दोस्तों, अब मैं आप लोगों के साथ एक शेयर करना चाहता हूं कि हम लोग पुणे में Seminar कर रहे हैं 4 फरवरी 2024 को। पुणे पूरे दिन का कार्यक्रम होगा, फुल डे, मॉर्निंग 9:30 टू 5:30 का प्रोग्राम है। फुल डे का प्रोग्राम है तो लंच भी वहीं पर ही प्रोवाइड किया जाएगा। टॉपिक्स होंगे ऑप्शन ट्रेडिंग, टॉपिक्स होंगे स्टॉक सिलेक्शन, टॉपिक होगा आपका कि किस तरह से आपको रिजल्ट्स को एनालाइज करना है, क्वार्टरली रिजल्ट्स जो आते हैं उसको, उसका एनालिसिस कैसे करना है। उसमें खास तौर पे हम बैंकिंग के, बैंकिंग सेक्टर के जो रिजल्ट्स होंगे उनको एनालाइज करने की ऊपर फोकस करेंगे। साथ के साथ आपको सिंथेटिक फ्यूचर्स के बारे में भी बताया जाएगा। तो दोस्तों, जो भी उसमें आना चाहे खुशी से आ सकता है। रजिस्ट्रेशन अमाउंट है 3000 रुपीज़। फ़ोन पे, पेटीएम या जी पे से आप पेमेंट कर सकते हैं। नंबर है 7834876736। ये डिस्क्रिप्शन में भी दे रखा है और पिंड मैसेज में भी दे रखा होगा। तो जो भी जानकारी, अगर किसी को कोई जानकारी चाहिए तो व्हाट्सएप नंबर है, तो व्हाट्सएप नंबर पर आप मैसेज कर सकते हैं। Last but not the least, हम लोग सेबी रजिस्टर्ड नहीं है और जो भी कंटेंट इस चैनल पर है, इस वीडियो में है, ये सिर्फ और सिर्फ एकेडमिक कंटेंट है। बाय सेल की सलाह से इसका कोई लेना देना नहीं है। बाय सेल की सलाह के लिए आप अपने Financial advisor से बात कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आप ऑलरेडी लाइक कर चुके होंगे इस वीडियो को। लाइक किया है तो बहुत धन्यवाद है, नहीं किया है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और दोस्तों, अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को तो सब्सक्राइब करना तो बनता है ना। शुक्रिया, नमस्कार and good luck for the day. Bye bye.